Hello guys, welcome to career easy channel. तो कम्युनिकेशन के नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम पढ़ रहे हैं डिजिटल कम्युनिकेशन में नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास Pulse Code Modulation। <clears throat> ठीक है, तो Pulse Code Modulation के अंदर क्या आपके पास, सपोज आपके पास कोई सिग्नल है, सपोज आपके पास कोई सिग्नल है, ये एक्स ऑफ टी है, एक्स ऑफ टी, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू टी। तो मैंने आपको बताया था Pulse Code Modulation से पहले, मतलब डिजिटल कम्युनिकेशन के अंदर हमने एक, हमने एक डिजिटल कम्युनिकेशन में हमने एक पहला टूल पढ़ा था, वो था सैम्पलिंग। तो आप क्या करते हो, उसके सैंपल कंसीडर कर लेते हो ऐसे पर्टिकुलर टाइम के बाद आप क्या कर लेते हो, इसके सैंपल कंसीडर कर लोगे। उन सैंपल को हमने बाद में, पहले सैम्पलिंग हुआ था, ठीक है, पहला प्रोसेस क्या था, सैम्पलिंग, ठीक है। सैम्पलिंग के बाद हमने क्या किया, क्वांटाइजेशन की। सैम्पलिंग के बाद हमने कर दी क्वांटाइजेशन, और क्वांटाइजेशन लास्ट वीडियो के अंदर मैं आपको बता चुका हूँ, तो आप वीडियो वो ज़रूर देख लें। क्वांटाइजेशन के अंदर हमने देखा था जो मैक्सिमम एरर अवेलेबल थी वो डेल्टा बाई टू के बराबर थी, plus minus delta by two, ठीक है, ये मैक्सिमम एरर था plus minus delta by two. और <clears throat> ठीक है, तो अब पॉइंट ये है, तो और क्वांटाइजेशन के बाद next topic, next, next point होता है एनकोडिंग। नेक्स्ट पॉइंट होता है एनकोडिंग। मतलब आपने क्या किया, एन सपोज आपके पास ये मान लो, ये मान लो फाइव वोल्ट और ये ज़ीरो, तो आपके पास सपोज कोई सिग्नल था जो ज़ीरो टू फाइव वोल्ट के बीच में था, ज़ीरो टू फाइव वोल्ट के बीच में था, और आपने क्या किया, उसके पहले सैम्पलिंग कर ली, फिर क्वांटाइजेशन कर दी, और क्वांटाइजेशन करने के बाद सपोज आपके पास लेवल आए, कुछ लेवल आए, जैसे कौन कौन से लेवल, मान लो मैं वन, यहाँ पे टू, थ्री, फोर और ये फाइव ऐसे पुट कर लेता हूँ, तो ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो ये सैंपल देखो एक से थोड़ा सा ऊपर है, तो ये आ जाएगा मान लो, अ, वन पॉइंट कुछ आ गया, तो मैं इसको क्या वैल्यू दूंगा वन पॉइंट फाइव। तो आपके पास एक सैंपल आ रहा होगा यहाँ से वन पॉइंट फाइव क्वांटाइजेशन के बाद, ठीक है, और ये सैंपल भी वन पॉइंट फाइव बन रहा होगा, ये सैंपल भी वन पॉइंट फाइव, उसके बाद ये सैंपल बन रहा होगा टू पॉइंट फाइव, और ये सैंपल बन रहा होगा थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है, नेक्स्ट सैंपल बन रहा होगा ये, ये भी थ्री पॉइंट फाइव, और नेक्स्ट सैंपल बन रहा होगा फोर पॉइंट फाइव। तो सपोज आपके पास ये सैंपल आ गए। उसके बाद मैंने आपको बोला था एनकोडिंग। एनकोडिंग के लिए हम क्या करेंगे, इनको कुछ बिट्स डिसाइड करेंगे, बिट, बिट्स असाइन करेंगे, सॉरी। जैसे मैं जीरो पॉइंट फाइव को दे दूंगा जीरो जीरो जीरो, सपोज ऐसे दे दिया। तो ये डिपेंड करता है कि आपने कितने बिट्स के साथ उसको, उस सैंपल को रिप्रेजेंट करना है। तो अभी हम कंसिडर कर, करके चलेंगे कि एन बिट्स, कि क्या कंसिडर करेंगे, एन बिट्स। तो मैं क्या करूँगा, हर सैंपल को, इसको भी एन बिट्स के साथ रिप्रेजेंट करूँगा, हर एक सैंपल को एन बिट्स के साथ रिप्रेजेंट किया जाएगा। एनकोडिंग के बाद नेक्स्ट टॉपिक क्या था हमारे पास, फिर था लाइन कोडिंग। तो हर बिट के लिए, हर बिट के लिए आपको एक क्या भेजना पड़ेगा, पल्स भेजनी पड़ेगी इस टाइप से। सपोज आपके पास एक पल्स है ज़ीरो से टी बी, ये कोई, ये कोई, अ, पल्स है जिसकी लेंथ कितनी है, ज़ीरो से टी बी तक है, और इसको बोलते हैं बिट, बोलते हैं हम लोग, क्या बोलते हैं, बिट। कि एक बिट को भेजने के लिए आप इस टाइप की किसी पल्स का यूज़ करोगे जिसकी हाइट ए, ए मान लो या वन मान लो, कुछ भी मान लो। तो एक बिट को भेजने के लिए आप ऐसी पल्स यूज़ करोगे, ठीक है। अगर मुझे सिंगल बिट भेजनी होती ज़ीरो से टी बी तक, और यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ टीबी का जो इन्वर्स है one by T B that is called R B, इसको बिट रेट बोलते हैं, ठीक है। वन बाई टी बी क्या होता है, आर बी के बराबर होता है। चलो अभी तो ये फिर ऐसा पल्स बना के इसको ट्रांसमिट कर देंगे हम, एंटीना लेके ना, एंटीना का यूज़ करके हम इसको ट्रांसमिट कर देंगे। कोई भी आपके पास मॉड्यूलेशन नहीं की जाएगी। विदाउट मॉड्यूलेशन अगर आप ऐसे मैसेज को ट्रांसमिट करोगे तो ये, कोई किसी वायर के थ्रू कर सकते हो, वायर्ड कनेक्शन के थ्रू। तो पॉइंट ये है कि डिजिटल Pulse Code Modulation के अंदर आप कोई, कोई कैरियर वेव यूज़ नहीं करोगे, ठीक है, कोई जैसे कॉस ओमेगा सी टी ऐसा कुछ यूज़ नहीं करोगे, नॉर्मल सिग्नल को ट्रांसमिट कर दोगे। तो वहाँ तक का जो प्रोसेस है that is called pulse code modulation. तो गेट में किस टाइप से क्वेश्चन बनता है, गेट में क्वेश्चन बनता है एस एन आर का, ठीक है, सिग्नल टू नॉइज़ रेशो। अब देखो एक चीज़ नोटिस करो, तो सबसे पहले वन बाय वन हम इसकी चीज़ें डिसाइड कर लेंगे जो जो हमें नॉलेज के लिए चाहिए। सबसे पहला पॉइंट होता है स्टेप साइज़, कि आपके पास स्टेप साइज़ कितना है, क्योंकि आपको पता है एरर के लिए आपको डेल्टा चाहिए, डेल्टा मतलब स्टेप साइज़, ठीक है। तो स्टेप साइज़ क्या होता है, आप ये देखो सिग्नल की लेंथ, सिग्नल का मैक्सिमम और मिनिमम कहाँ कहाँ पे है। जैसे सिग्नल है, ठीक है, सिग्नल है, इसका ये वी मैक्स है, ठीक है, ये वी मैक्स है और ये आपके पास क्या है, we minimum. तो आपने क्या करना है, स्टेप साइज, तो स्टेप साइज किसके बराबर होता है, आपने इन दोनों का गैप चेक करना है, मतलब V max minus V minimum, V max minus V minimum divide by two raise to the power N, two raise to the power N. और एन क्या है यहाँ पे, एन आपके पास कि आपने एक सैंपल को, ये जो सैंपल होता है ना, ये क्वांटाइजेशन 1.5, ठीक है, इसको आपने एन बिट्स के साथ, कितने बिट्स के साथ आपने इसको रिप्रेजेंट किया एक सैंपल को, तो ठीक है, सपोज 1.5 का आपके पास सैंपल तो कुछ और था, ये क्वांटाइज्ड वैल्यू थी, इसको भेजने के लिए आपने कुछ बिट्स का यूज़ करोगे ना, 2 बिट्स 3 बिट्स जितने भी यूज़ करोगे उस, तो सपोज अगर मैंने एन बिट्स ले ली, ठीक है, एन बिट्स कंसीडर कर लिया कि मैं इसको एन बिट्स के साथ भेजूंगा, तो टोटल कितने पॉसिबल लेवल बन जाएंगे आपके पास, कितने अलग डिफरेंट डिफरेंट नंबर। तो अगर आप एन बिट्स यूज़ करते हो तो 2 की पावर एन डिफरेंट डिफरेंट आपके पास क्या आ जाएंगे नंबर आप असाइन कर सकते हो 2 की पावर एन। अगर एन बिट्स हैं तो 2 की पावर एन नंबर, नंबर बन जाएंगे जो आप असाइन कर सकते हो किसको, इन सैम्पल वैल्यूज़ को। तो पॉइंट है डेल्टा की वैल्यू पूछेगा आपसे पहले, तो डेल्टा आपको सोल्व करना आना चाहिए, वो किसके बराबर होता है, V max minus V minimum divide by two raise to the power N. यहाँ तक डन हो गया। उसके बाद, उसके बाद आपसे क्या होएगा, तो एक, एक स्टेप साइज आपने निकाल लिया, तो नेक्स्ट जो वर्ड होता है वो होता है S Q N R, S Q N R signal to quantization noise ratio, ठीक है, सिंपली एस एन आर भी मैं बोलूँ तो ये किसके बराबर होएगा, सिग्नल पावर, ठीक है, सिग्नल पावर और divide by, divide by noise power, ठीक है, डिवाइड बाय नॉइज़ पावर। तो आप एक चीज़ नोटिस करो, नॉइज़ आपके पास, हम ये लास्ट वीडियो के अंदर मैं क्वांटाइजेशन में आपको अच्छे से समझा चुका हूँ पहले ही कि जो नॉइज़ पावर होती है किसके बराबर होती है, delta square divide by two के बराबर होती है, डेल्टा स्क्वायर बाय टू के बराबर होती है। अब हम क्या करेंगे, ठीक है, तो जो क्वांटाइज, जो पी, पी सी एम की जो मेन गेम है वो यहाँ तक है, बट इसको आगे एक्सटेंड करेंगे कैसे, मैं क्या एज्यूम करूँगा, मैं एज्यूम कर लूँगा कि सपोज आप जो मैसेज ट्रांसमिट करने वाले थे ना वो एक साइनोसॉइडल सिग्नल था, जिस मैसेज को आपने ट्रांसमिट करना था, जो एक्स टी था, वो क्या था, एक साइन। ये स्पेशल केस है, ध्यान रखना, otherwise S Q N R यहीं पे ख़त्म हो जाता टॉपिक, ठीक है। तो आपको उसका मैक्सिमा दे रखा होगा, सिग्नल का मिनिमा दे रखा होगा, तो यहाँ से आप एस एन आर निकाल सकते हो। बट एक स्पेशल केस जो गेट में जनरली पूछा जाता है वो क्या है, स्पेशल केस। तो स्पेशल केस होता है if X T is equal to A M cos omega M T. Suppose ये कोई सिग्नल है A M cos omega M T, तो <coughs> इस सिग्नल को, इस सिग्नल को अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे वी मैक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ए एम, ठीक है, मैक्सिमम, क्योंकि आप देख रहे हो इसके जो वेरिएशन होती है A M to minus A M होते हैं, तो वी मिनिमम कितना आ जाएगा आपके पास, ये आ जाएगा minus V M, sorry V M नहीं ए एम की, ए एम चल रहा है ना यहाँ पे, ये एम्पलीट्यूड की मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ जाएगी, ए एम आ जाएगी, और मिनिमम वैल्यू आ जाएगी माइनस ए एम। तो आप बता सकते हो डेल्टा कितना आएगा यहाँ से, तो डेल्टा की वैल्यू आ जाएगी ए एम, देखो माइनस माइनस प्लस बन जाएगा, plus A M divide by two, नहीं डिवाइड बाय टू की पावर एन, टू की पावर एन, तो ये बन गया two A M divide by two raise to the power N. अगर ये सिग्नल है तो आप बता सकते हो सिग्नल के अंदर पावर कितनी है, बताओ सिग्नल के अंदर पावर, तो मैं लिख रहा हूँ power of signal, power of signal कितनी आ जाएगी, आपको पता है कोसाइन की कितनी होती है, A M square divide by two, divide by two. Step size आप यहाँ से निकाल चुके हो और एन बिट्स का यूज़ कर रहे हैं, तो एस एन आर कितना आ जाएगा, एस क्यू एन आर, ये आ जाएगा signal power that is A M square divide by two, और इसको डिवाइड कर देंगे नॉइज पावर से, that is two A M divide by two raise to the power N. तो ओवरऑल जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आप बता सकते हो यहाँ से क्या वैल्यू आने वाली। अच्छा ये तो डेल्टा है, ठीक है, ये तो डेल्टा है, जो आपके पास सिग्नल की पावर होती है वो होती है delta square by twelve, delta square by twelve यहाँ से। तो अगर मैं delta square by twelve solve करूँगा तो ये कितना आ जाएगा, डेल्टा का स्क्वायर मतलब two A M divide by two की पावर एन, इसका स्क्वायर और सारे के डिवाइड में ट्वेल्व। तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो क्या बनेगा बताओ, जो नीचे वाली चीज़ है वो सारी, पहले तो एक चीज़ नोटिस करो, आ, इसको मैं ऐसे लिख ही लेता हूँ डिवाइड बाय ट्वेल्व, ठीक है, यहाँ पे लिख लेते हैं। तो ये क्या बन गया देखो, A M square, A M square divide by two, ठीक है, डिवाइड बाय टू इंटू, जब आप इसको डिवाइड कर रहे हो, ठीक है, और एक चीज़ नोटिस करो कि ये जो ट्वेल्व है ये इसको चलो थोड़ा सिंपल सिंप्लीफाई कर लेते हैं पहले इसको, ऐसा ना हो कि कुछ कन्फ्यूजन हो जाए। A M square divide by two, ठीक है, टू नीचे आ गया, इसको सॉल्व करो ज़रा, ये कितना बन जाएगा फोर ए एम स्क्वायर और उसके डिवाइड बाई कितना है, उसके डिवाइड में कितना है टू की पावर, देखो एन है उसका स्क्वायर है तो टू की पावर टू एन बन जाएगा, और फिर उसके भी डिवाइड में कितना है उसके भी डिवाइड में दे रखा है ट्वेल्व, तो उसके भी डिवाइड का मतलब है कि यहाँ पे वन बाई ट्वेल्व आ जाएगा, ठीक है। तो समझ रहे हो ना आप बात को कि आपने इस नंबर को, इस नंबर को ट्वेल्व से डिवाइड करना है, तो ये मैंने ऐसे लिख दिया, इसको ऐसे लिख दिया। अब अगर आप इसको सॉल्व करो, अगर आप इसको सॉल्व करो, देखो ए एम स्क्वायर से एम स्क्वायर कैंसिल नज़र आ रहा है हमें, और अगर मैं इसको थोड़ा और सॉल्व करता हूँ तो देखो ये चीज़ क्या आ जाएगी, ये ट्वेल्व और इंटू टू की पावर टू एन ऊपर चला गया, ठीक है, ऊपर चला गया, ये दोनों क्वांटिटी ऊपर से ऊपर चलेगी, नीचे आ गया एट, नीचे आ गया एट, और फाइनली अगर इसको और सॉल्व किया जाए तो ये, ये कितना बन जाएगा, three by two into two raise to the power two n, यहाँ के बाद ऐसे लिख दिया, तो ये आया कंप्लीट एस एन आर, ठीक है, ये आ गया कंप्लीट एस एन आर। लेकिन आपको ना कई बार एस एन आर वो ऐसे नहीं पूछेगा, आपको डी बी के अंदर पूछेगा। तो क्या मैं इसको डी बी के अंदर कन्वर्ट कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकते हैं हम लोग। तो अब देखो एस एन आर की वैल्यू कितनी है, एस एन आर की वैल्यू आ गई आपके पास three by two into two की पावर टू एन। और ध्यान रखना, स्टार मार्क कर लेना, ये सिर्फ साइनोसॉइडल के लिए, सिर्फ साइनोसॉइडल सिग्नल के लिए। अदरवाइज मैंने आपको स्टैंडर्ड बता दिया, कोई भी सिग्नल देगा उसका V max minus V min normal तरीके से सोल्व करना, तब आंसर आएगा, ठीक है। तो अगर मुझे इसको क्या करना है, ये एब्सोल्यूट वैल्यू है, इसको डी बी के अंदर कन्वर्ट करना है, तो क्या लिखेंगे, टेन लॉग, टेन लॉग, इसका लॉगरिथमिक सॉल्व कर दो, three by two into two की पावर टू एन, तो ये किसके अंदर आ जाएगा, ये इक्विवेलेंट आ जाएगा डी बी के, ये इक्विवेलेंट आ जाएगा डी बी के, मतलब ये जो वैल्यू आएगी अब डी बी के अंदर आ जाएगी, ये जो वैल्यू आएगी डी बी के अंदर आ जाएगी एस एन आर की। तो कितनी वैल्यू आ रही है देखो, अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ, अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ तो कितनी वैल्यू आएगी देखो, तो S N R, S N R कितना आ जाएगा, एस एन आर या एस क्यू एन आर जो भी लिखना, ठीक है। तो ये बन जाएगा आपके पास टेन टाइम्स, देखो इसको मैं लिख सकता हूँ लॉग ऑफ, और बेस टेन है ध्यान रखना, log of base ten one point five minus sorry plus log of two raise to the power two n, two raise to power two n. तो फर्दर क्या आ जाएगा ये टेन टाइम्स, या फिर इसको भी सॉल्व कर सकते हैं, इसको भी लिख सकते हैं log three, log three minus log two, और ये कितना आएगा बताओ यहाँ से, ये बन जाएगा आपके पास plus two n log two, plus two n log two, और इनकी वैल्यूज़ आपको याद होंगी लॉग टू और लॉग थ्री की। तो फाइनली क्या होने वाला है, फाइनली क्या होने वाला है, अगर आप इनकी वैल्यूज़ यहाँ पे पुट करोगे ना, अगर चलो मैं कर ही देता हूँ इसको, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ टेन लॉग थ्री कितना होता है, zero point four seven seven ऐसा कुछ होता है, माइनस ये कितना होता है zero point three zero one zero, और ये कितना होता है two n times into zero point three zero one zero, ये आ गया। अब टेन से इसको मल्टीप्लाई कर दो ज़रा, अगर आप इसको टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना बनेगा बताओ, ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये वैल्यू, तो ये वैल्यू आप देख रहे हो, अ, अ, फोर्टी सेवन सेवेंटी में से इसको माइनस करेंगे और टेन से फिर मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो कितना आ जाएगा देखो zero point four seven seven zero और यहाँ पे माइनस करेंगे zero point three zero one zero, अगर मैं माइनस करता हूँ तो ज़ीरो सिक्स सेवन वन और ये बन गया ज़ीरो पॉइंट इतना। तो मैं क्या इसको लिख सकता हूँ वन पॉइंट सेवन सिक्स, अगर मैं इसको multi one point seven six और ये बन जाएगा plus six point six point zero two N, या फिर nearly equal to one point seven six plus six N लिख देते कई बार। तो ये जो वैल्यू आई है किसके अंदर आई, डीबी के अंदर। अब इस क्वांटिटी को याद रखना कि एस एन आर की जो डीबी के अंदर वैल्यू होती है वो कितनी होती है, one point seven six plus six N के इक्वल होती है। तो इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि आपने एस एन आर की वैल्यू निकाल दी, डीबी के अंदर निकाल दी, लेकिन ये जो क्वांटिटी आई है <clears throat> मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये हमने तभी निकाला अगर हमने सिग्नल को साइनोसॉइडल एज्यूम किया। अगर उसने सिग्नल चेंज कर दिया तो पूरी गेम चेंज हो जाएगी। उसके बाद देखो आप नेक्स्ट चीज़, अगर मैं एन की वैल्यू इंक्रीज़ करता हूँ, सपोज आपने एन की वैल्यू, एन की वैल्यू को एन प्लस वन कर दिया, एन की वैल्यू को एन से एन प्लस वन कर दिया, वन बिट इंक्रीज कर दिया, तो एस एन आर के अंदर सिक्स डी बी इंक्रीज हो जाएगा। देखो ध्यान से, अगर आप पहले एन की वैल्यू टू थी, सपोज एन की वैल्यू टू थी तो कुछ, कुछ, अ, एस एन आर आ रहा होगा, अगर एन की वैल्यू थ्री पुट करोगे तो सिक्स डी बी से इंक्रीज करेगा। तो एक पॉइंट ध्यान रखना, if the number of bits is increased by one, if the number of bits are increased by one, then, then S N R increase by six D B, S N R increased by six D B. और अगर आप दो बिट से इंक्रीज, दो बिट इंक्रीज करोगे तो बारह डी बी, तो पर्टिकुलर एक बिट के लिए six N, six D B, S N R जो है वो इंक्रीज हो जाता है। तो इस टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। दूसरी चीज़ एक नोटिस करो, एक तो होता है एस एन आर के ऊपर क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आएगा आपके पास P-, P C M के अंदर एस एन आर के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा बैंडविड्थ के ऊपर। अब बैंडविड्थ की बात करते हैं, देखो अगर आपके पास, अगर आप सिंगल बिट भेजते, अगर आप एक बिट भेजते, एक सेकेंड, ठीक है चलो, तो यहाँ पे सॉल्व कर देता हूँ इसको मैं, इसको हटा ही देता हूँ पूरा, इसको पूरा हटा देता हूँ, क्योंकि अब जो बात चलने वाली है वो किसकी है। पहले मैं यहाँ लिख देता हूँ एक बार जो जो चीज़ें हमें, हमने याद रखनी है पीसीएम के अंदर। पहले तो डेल्टा किसके इक्वल होता है, V max minus V min divide by two की power N. Noise power, noise power बराबर होती है, ये क्या लिख दिया, अरे यार, यहाँ पे क्या आएगा, नॉइज़ पावर, नॉइज़ पावर ये किसके बराबर होती है, ये बराबर होता है डेल्टा स्क्वायर बाई ट्वेल्व, ठीक है। डेल्टा आप यहाँ से, सॉरी हाँ डेल्टा यहाँ से निकाल दोगे। सिग्नल पावर, सिग्नल पावर ये तो हमें सिग्नल से गिवन होएगा, ठीक है, इसको पी सिग्नल ही लिख रहा हूँ मैं अभी, पी सिग्नल, ये तो सिग्नल के अकॉर्डिंग काम चलेगा यहाँ पे तो। उसके बाद, उसके बाद S N R, S N R star mark कर लेना, अगर आपके पास साइनोसॉइडल सिग्नल है, साइनोसॉइडल, ठीक है, फॉर साइनोसॉइडल सिग्नल, तो एस एन आर की वैल्यू होती है one point seven six plus six N, where N is the number of bits for one sample, ठीक है। अब चलो इतना तो हम सीख चुके हैं। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं बैंडविड्थ की। अब देखो अगर आप एक पल्स को भेज दो, मतलब टी बी आपके पास टी बी इंटरवल है, यहाँ से जीरो से स्टार्ट किया, अगर मैं इसका फोरियर ट्रांसफॉर्म ड्रॉ करूँगा, फोरियर ट्रांसफॉर्म, तो कितना आएगा बताओ, इसकी हाइट ए मान लो, तो आपने एक बिट भेजी, स्टार्टिंग के अंदर एक बिट की बात कर रहा हूँ मैं, तो आप देख रहे हो तो इसका एरिया कितना आएगा, A T B S A omega, ठीक है, S A omega width by two, width कितना है T B, T B divide by two. और इसके साथ ना, क्योंकि ये शिफ्टेड, आप ना ऐसा करो, इसको शिफ्टेड की बजाय ना ऐसे मान लो, सेंटर से मान लो, मतलब minus T B by two से ऐसे मान लो, EASY रहेगा थोड़ा सॉल्व करना ना, minus T B by two से टी बी बाई टू कर दो, तो इसका एरिया तो सेम रहेगा, S A omega width by two, तो ये बन गया टी बी बाई टू, ठीक है, ये बन गया। अब एक चीज़ नोटिस करो आप कि इसका फोरियर ट्रांसफॉर्म कैसा दिखाई देगा। अगर मैं इसका फोरियर ट्रांसफॉर्म प्लॉट करूँगा, इसको अगर मैं प्लॉट करूँगा तो आपको पता है इस टाइप का फंक्शन होता है, फिर ये धीरे धीरे डिक्रीज करना स्टार्ट कर देता है। तो ये वैल्यू कितनी आएगी ये, तो आपको ये भी पता है कि इसका जो मैक्सिमम जो एरिया होता है वो सिर्फ यहीं पे आ जाता है, मैक्सिमम एरिया। तो पॉइंट है कि ये पॉइंट क्या आएगा, इस पॉइंट को निकालने के लिए आपको इसको जीरो के इक्वल पुट करना पड़ेगा, ठीक है। और ये किसके इक्वल होता है finally, A T B sine of omega T B by two divide by omega T B by two. ये एस ए को आपको ओपन करना आता है, ठीक है, सैम्पलिंग फंक्शन को। इसको जीरो के इक्वल पुट करो, तो अगर मैं omega T B, omega T B divide by two को जीरो के इक्वल अगर पुट करता हूँ, साइन, साइन को जीरो के इक्वल पुट करूँगा, क्योंकि आपको जीरो चाहिए ना इसके, कहाँ कहाँ पे कट करेगा, तो आपको पता है वैल्यू आती है एन पाई के ऊपर, और यहाँ पे ये वाला एन और वो वाला एन डिफरेंट है, तो मैं एम पुट कर लेता हूँ, एम पुट कर लेंगे तो आप देखो, और इसको क्या पुट करोगे, टू पाई एफ, सपोज ये मैं एफ की फॉर्म में बना रहा हूँ, एफ की, तो two pi F into T B by two is equal to M pi. आप देखोगे यहाँ से टू से टू कैंसिल, पाई से कैंसिल, पाई से पाई कैंसिल, एफ आएगा एम बाई टी बी, लेकिन हम तो फर्स्ट वाले की ही बात कर रहे हैं, तो एम की वैल्यू वन पुट कर दूंगा, वन बाई टी बी बन जाएगा, तो ये आ गया वन बाई टी बी, और ये वैल्यू आ गई minus one by T B यहाँ से। चलो तो अब पॉइंट ये है, अब पॉइंट ये है कि आपके पास आपको कितनी बैंडविड्थ की ज़रूरत है, ये बैंडविड्थ होगी आपके पास, ये बैंडविड्थ होगी, तो आपको जो बैंडविड्थ चाहिए ना वो कितनी होती है, one by T B that is equal to R B. तो जो भी आपके पास बिट रेट होएगी ना, जो भी आपके पास बिट रेट होएगी वो बैंडविड्थ आपको चाहिए इसको ट्रांसमिट करने के लिए, क्योंकि यही पार्ट तो होता है ना बैंडविड्थ के इक्वल, ये पता है आपको चीज़, ठीक है। तो ये पार्ट किसके इक्वल आएगा, बैंडविड्थ के, कि आपको इस सिग्नल को भेजने के लिए कुछ बैंडविड्थ की रिक्वायरमेंट होगी ना, तो वो बैंडविड्थ कितनी आ जाएगी, one by T B that is R B. इसको भेजने के लिए आपको आर बी बैंडविड्थ चाहिए, आर बी आप निकाल सकते हो वन बाई टी बी करके।
अब ये कब था जब आपने सिंगल बिट भेजी। अभी आपने इसी बिट के अंदर, इसी ड्यूरेशन के अंदर अगर आपने दो बिट्स को एडजस्ट किया, तो आप एक चीज़ नोटिस करो, अगर इसी विड्थ के अंदर दो बिट्स को एडजस्ट करोगे तो आप, इसका मतलब पता है क्या है कि आपके पास सैम्पल देखो, जो आप भेजते हो ना, सैंपल भेजते हो, जो सैंपल भेजते हो, उस सैंपल मान लो 1.5 सैंपल वैल्यू थी, इसको आपकी मर्जी आप एक बिट से भेजो या दो बिट्स, तो आपने सपोज दो बिट ले ली, ज़ीरो ज़ीरो या ज़ीरो वन या वन ज़ीरो या वन वन, दो बिट्स का यूज़ किया, तो दो इसको बोलते हैं, इनको भेजने के लिए कुछ टाइम लगेगा ना, उसको बोलते हैं सैंपल, ठीक है, उसको बोलते हैं सैम्पलिंग टाइम, नहीं सैम्पलिंग टाइम नहीं, उसको बोल बोलेंगे हम लोग, इसको बोलेंगे सैंपल विड्थ मान लो आप, मतलब सैंपल को भेजने के लिए कि कितना टाइम, जैसे आप एक बिट भेजने के लिए आपको टीबी, आप देख रहे थे कि कितनी बिट चाहिए थी, टीबी चाहिए थी ना, अब आपको इसी विड्थ के अंदर दो, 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 दो बिट्स को एडजस्ट करना है। तो आप देखो अगर आप दो बिट्स को एडजस्ट करोगे अगर इसके अंदर, ठीक है, तो इसका मतलब, और, और ये जो सैंपल है ना, इस सैंपल को भेजने का जो टाइम होता है उसको बोलते हैं टी एस, क्या बोलते हैं, टी एस, सैंपल टाइम, इसको सैंपल टाइम बोल देंगे, ठीक है, सैम्पलिंग टाइम नहीं, सैंपल टाइम बोलेंगे इसको। तो पॉइंट ये, क्या मैं यहाँ से बोल सकता हूँ कि आपके पास जो सैंपल टाइम आएगा, जो सैंपल टाइम आएगा एक सैंपल का टाइम, तो इधर देखो एक बार, जो आप एक बिट को भेजने के लिए, एक बिट को आप पहले कहाँ से कहाँ तक भेज रहे थे, माइनस टी बी से बाई टू से लेके टी बी बाई टू, मतलब इतनी विड्थ के अंदर सिर्फ एक बिट जा रही थी। अब इसी विड्थ के अंदर दो बिट्स जाएंगी, फ़र्क समझ में आ रहा है, इसी विड्थ के अंदर दो बिट्स जाएंगी, तो इसका मतलब एक बिट को कितना मिलेगा, इसका हाफ मिलेगा। अभी तो ये एक बिट को रिप्रेजेंट कर रहा था, अभी कितनों को रिप्रेजेंट करेगा, दो बिट को। और अगर आप एन की वैल्यू बढ़ाते जाओगे, थ्री तीन बिट कर दी, या फिर चार बिट कर दी, या फिर पाँच बिट कर दी, जो भी आपको लगे। तो पॉइंट ये है कि आप नंबर ऑफ बिट्स को बढ़ाते जा रहे हो एक, एक ही टाइम के अंदर, ठीक है, टी बी टाइम के अंदर ही सभी को भेजते जा रहे हो। तो इसका मतलब ये हुआ <clears throat> कि आपके पास जो बैंडविड्थ की वैल्यू होती है ना, बैंडविड्थ की मतलब आर बी की जो वैल्यू आएगी वो एन एफ एस के इक्वल आ जाएगी। किसके इक्वल आ जाएगी, N F S, where F S is equal to, F S क्या होता है, एफ एस होता है one by T S, one by T S. Sample time का उल्टा, जो आपके पास सैंपल है ना उसको भेजने के लिए जो टाइम चाहिए उसका उल्टा करके आपके पास ऐसे बन जाएगा। या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हो, अगर इसको उल्टा करो आप एक बार तो क्या one by one by T B बन गया, और ये कितना आ जाएगा, N into one by T S. तो क्या मैं बोल सकता हूँ सैंपल जो टाइम है, जो सैंपल टाइम है वो एन टी बी के बराबर है, एन टी बी के, समझ रहे हो ना। एक सैंपल को भेजने के लिए कितना टाइम, अब देखो एक सैंपल के अंदर अगर आपके पास एन बिट्स आ गई, आपको पता है एक बिट को भेजने के लिए टी बी चाहिए, तो एक पूरे सैंपल को भेजने के लिए आप एन बिट्स यूज़ कर रहे हो, एक पूरे सैंपल को भेजने के लिए, पूरे सैंपल के अंदर आपके पास एन बिट्स हैं। तो अगर आप ऐसे इस तरीके से करके, अगर आपको पता है कि एक बिट के लिए टी बी चाहिए, तो एन बिट्स के लिए आपको कितना टाइम चाहिए होगा, एन टी बी।
तो वहाँ से हमने क्या किया, इसको उल्टा कर लिया, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट आप समझ लेना। बात ये है कि जितनी ज़्यादा बिट्स यूज़ करोगे ना, जितनी ज़्यादा बिट्स यूज़ करोगे आरबी की वैल्यू उतनी बढ़ती जाएगी, आरबी बढ़ेगा तो आपके पास बैंडविड्थ बढ़ जाएगी। तो एन की वैल्यू बढ़ने से एस एन आर तो बढ़ जाता है नो डाउट, बट उसके साथ साथ जो बैंडविड्थ की रिक्वायरमेंट है वो भी बढ़ जाती है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा बैंडविड्थ की ज़रूरत पड़ती है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना, इस चीज़ को ध्यान में रखना। तो ठीक है, यहीं से आपके पास इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछेगा पीसीएम के अंदर। तो जो गेट के प्रीवियस क्वेश्चन है पीसीएम से कम से कम आठ से दस क्वेश्चन पूछे गए हैं टोटल, तो मैं डिस्कस करूँगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर। बट जो हमने सीखा वो ये था, एस एन आर की वैल्यू क्या है, ठीक है, एस एन आर कैसे निकालना है। उसके बाद जो बैंडविड्थ होती है वो किसके इक्वल होती है, एन एफ एस के, क्योंकि आप एन एफ एस कहाँ से आया और एफ एस क्या है, one by T S. T S क्या होता है, सैंपल टाइम। एक सैंपल को अगर एक बिट से रिप्रेजेंट करोगे तो टी बी, दो बिट से एक सैंपल के अंदर आ गई टू टी बी, एक सैंपल को भेजने के लिए तीन बिट्स यूज़ करोगे तो थ्री टी बी, समझ रहे हो। तो एन बिट्स यूज़ करोगे तो एक सैंपल का टाइम कितना आ जाएगा, एन टी बी। और लेकिन अगर आप इसको उल्टा करोगे तो आर बी कितना आ जाएगा, एन एफ एस के बराबर आ जाएगा। तो कई बार वो आपको सैम्पलिंग, ये सैंपल टाइम दे के रखेगा तो आपसे पूछेगा आर बी निकालो, तो एन टाइम्स कर देना उसको, फिर बैंडविड्थ पूछेगा, बैंडविड्थ आ जाएगी। अभी नेक्स्ट वीडियो के अंदर क्वेश्चन करेंगे तो आपको क्लियर रहेगा, ठीक है। Thank you. और प्लीज़ जो भी आपके दोस्त जो तैयारी कर रहे हैं उनको शेयर करो ये वीडियो, ठीक है। और जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल भी सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। Thank you.